अमरनाथ यात्रा की शुरुआत हो गई है। सनातन धर्म में अमरनाथ यात्रा का बेहद ही खास महत्व है। ये तीर्थ स्थान सबसे पवित्र माना जाता है। इस यात्रा में शिव भक्त ज्यादा संख्या में शामिल होते हैं। खराब मौसम होने के बाद भी श्रद्धालुओं में खास उत्साह देखने को मिलता है। ऐसे में जानते हैं अमरनाथ यात्रा से जुड़ी अहम जानकारी। धार्मिक मान्यता है कि जो व्यक्ति अमरनाथ गुफा में बने शिवलिंग के दर्शन करता है, उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस यात्रा को करने से तेईस तीर्थों का पुण्य प्राप्त होता है। पुराणों में जिक्र किया गया है कि काशी में शिवलिंग दर्शन और पूजन से दस गुना प्रयास से सौ गुना अधिक पुण्य बाबा अमरनाथ के दर्शन करने से मिलता है। ये भी मान्यता है कि यात्रा को करने से सभी रोगों और पापों से छुटकारा मिलता है और सुख समृद्धि की वृद्धि होती है। इसीलिए कठिन रास्तों के बाद शिव भक्त अमरनाथ यात्रा में शामिल होते हैं। यात्रा करने से श्रद्धालुओं को महादेव की कृपा प्राप्त होती है। अमरनाथ यात्रा के दौरान किसी भी शिव भक्त को गलत ना बोले, किसी के भी प्रति मन में गलत विचार धारणा ना लाएं। भगवान शिव के नाम का जाप करें। साथ ही तामसिक भोजन के सेवन से दूर रहें, खान पान का विशेष ध्यान रखें। यात्रा के दौरान कचरा ना फैलाकर पर्यावरण को प्रदूषित ना करें। सभी जरूरी डॉक्यूमेंट अपने पास रखें। समुद्र तल से 3978 मीटर की ऊंचाई पर अमरनाथ गुफा में शिवजी का शिवलिंग स्थित है। पवित्र गुफा 90 फीट लंबी और डेढ़ फीट ऊंची है। ऐसी मान्यता है कि गुफा में जल की बूंद टपकती है, जिसकी वजह से शिवलिंग बनता है। चंद्रमा के घटने बढ़ने के साथ बर्फ से बने शिवलिंग के आकार में परिवर्तन होता है और अमावस्या तक शिवलिंग धीरे धीरे छोटा हो जाता है। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए khabarwala24 news.